नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर बिहार से आपको बता रहे हैं, जहां JDU में भारी फूट की खबर सामने आ रही है। Nitish Kumar के नेता ही Nitish Kumar पर जमकर हमलावर हो रहे हैं। JDU के सांसद सुनील कुमार पिंटू की तरफ से बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि Modi Hai To Mumkin Hai. इसी के साथ उन्होंने विपक्षी गठबंधन पर भी बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा कि सिर्फ ये मीटिंग चाय और समोसा के लिए ही की जाती है। इस पे ताजा जानकारी आपको देंगे, बड़ी खबर बिहार की राजनीति से आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हुए हैं कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. ये क्या कह रहे हैं सुनील कुमार पिंटू, वो तो मोदी के मुरीद हो गए।
देखिए, जो पिंटू साहब कह रहे हैं वो तस्वीरें भी पीछे जो चल रही है कि JDU की गाड़ी जो है, चीफ मिनिस्टर की गाड़ी आज फंस गई। जिस तरह से इनकी आज गाड़ी पटना में फंसी है, JDU की गाड़ी उसी तरीके से गठबंधन में फंसी हुई है। पार्टी में अलग अलग तरीके से पता नहीं क्या क्या हो रहा है। ये लेटेस्ट तस्वीरें अभी आ रही है। कोई बता रहा था कि नीतीश जी अचानक से उनका मन कर गया कि भाई पार्टी ऑफिस जाएंगे, पार्टी ऑफिस की तरफ चले गए। अब उनको भाई पहले मुख्यमंत्री जा रहे हैं तो कोई बता के रहेगा, जब ट्रैफिक ठीक कर लेगा। वो अचानक से मनमर्जी तो सौ मीटर जो है उस सिक्योरिटी वाले सब कुछ जो है सब पैदल चल करके वो किसी तरीके से वहां पहुंचे हैं। अब Nitish Kumar के दिमागी और पता नहीं जो पटना में जिस तरह की बातें फैल रही है वो बिहार के लिए ठीक नहीं है। उधर जीतन राम मांझी जो है वो यज्ञ करा रहे हैं, कोई कह रहा है कि मेडिकल बुलेटिन जारी होना चाहिए, पता अलग अलग तरह की चीज़ें हो रही है। खैर, तो आज गाड़ी फंस गई। सुनील कुमार पिंटू ये सीतामढ़ी के सांसद हैं और उन्होंने कहा कि भाई ये देखिए कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है ये समोसा खाने के लिए ही मीटिंग बुलाई जाती है। और ये बात जो पिंटू साहब कह रहे हैं, ये बात दरअसल Nitish Kumar के मन की बात है। Nitish Kumar भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ऑफिशियली एंड अनऑफिशियली INDI गठबंधन के नेताओं को दिल्ली में भी और पटना में भी वो बार बार कह चुके हैं कि सीटों का बंटवारा, उसका फॉर्मूला निकाल लो। तो ये सुनील कुमार पिंटू ने कोई नई बात नहीं कह दी। एक तो वो टेंशन चल ही रहा है कि भाई गठबंधन में जाते हो, चाय समोसा खाते हो फाइव स्टार होटल में। बताइए, कोई बता रहा था कि वो तीस तीस हजार रुपए का एक कमरा बुक हुआ था मुंबई के अंदर। तो ये समाजवादी लोग हैं, है ना, समाजवादी लोग हैं, वे चाय भी पीते हैं बारह सौ चौदह सौ रुपये कप।
तो ये फाइव स्टार जीवन जो है सेवन स्टार जीवन जी रहे हैं ये लोग समाजवादी। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई मीटिंग करने से क्या फायदा होगा। सत्रह तारीख को जो ऐलान किया गया और लालू यादव ने ऐलान किया है कि सत्रह तारीख को मीटिंग होगी, लेकिन उसके पहले जो बवाल मच गया, तो ये तो एक हिस्सा सुनील पिंटू के बयान का वो अलग है, लेकिन बवाल इस बात के लिए मचा हुआ है, इन्होंने कह दिया कि देखिए Modi Hai To Mumkin Hai, ये गठबंधन वाले मोदी को नहीं हरा सकते, ये बेकार की चीजें हैं। तो पहली चीज ये जो कंट्रोवर्शियल जिससे बवाल मचा है, वो सांसद साहब कह रहे हैं कि मोदी के वो भक्त बन गए हैं। वो ये कह रहे हैं कि
वो तो ये भी कह रहे हैं कि इस्तीफा देने के लिए तैयार हूं।
वो कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। भाई एक सांसद क्या चाहता है, एक सांसद उसकी पहली प्रायोरिटी ये होती है कि वो फिर से चुन के लोकसभा जाए।
लेकिन एक बड़ी बात उन्होंने अपने बयान में कही, वो कह रहे हैं कि हम तो कभी चाहते ही नहीं थे कि लालू यादव की पार्टी के साथ गठबंधन हो।
यस, ये दूसरी बात जो उन्होंने कही वो ये कि हम किस मुंह से जाएंगे, हम बड़ा अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं कि आरजेडी के साथ गठबंधन करके सीतामढ़ी के लोगों से हम फिर वोट मांगे। तो ये आप समझिए कि दो चीजें जो उन्होंने कही वो मन की बात है JDU के नेताओं की। मतलब उन्होंने तीन चार बयान दिए, दो बयान जो INDI Alliance के लिए है वो बयान नीतीश के मन की बात है, और बाकी के जो दो बयान हैं ये JDU के नेताओं के मन की बात है। अब इसको लेकर के क्या अब इसका पॉलिटिकल रेमिफिकेशन समझना जरूरी है। इसका मतलब यह है कि एक व्यक्ति सामने आया है, बाकी सारे लोगों के अंदर भी अब कोलाहल मच रहा है। कुल मिलाकर के सोलह सांसद हैं JDU के। टिकट का बंटवारा अगर INDI Alliance में उस तरीके से नहीं होता है कि जिसमें सोलह सीटें उनको दी जाए और सोलह के सोलह सांसदों को रिपीट किया जाए, तो ये सांसद क्या करेंगे? कोई सांसद ये चाहेगा कि मुझे टिकट ना मिले, और इस वजह से टिकट ना मिले क्योंकि हम गठबंधन में हैं। आप लालू प्रसाद यादव के खिलाफ, आप जो है कांग्रेस के खिलाफ, कांग्रेस के anti Hindu vote bank politics, Lalu Yadav के एम वाई कॉम्बिनेशन के खिलाफ आपने पिछली बार जनता से वोट मांगा था। आपने कहा था कि लालू यादव को दूर रखेंगे, उसके खानदान को दूर रखेंगे, हम जो है वो भ्रष्टाचार मुक्त बिहार बनाएंगे। इस तरह के तो वादे किए होंगे भारतीय जनता पार्टी के लाइन पे। अब तो इस पार्टी के अंदर आप पिछली बार गए, ये JDU के तमाम सांसद कि भाई राम मंदिर बनाएंगे, 370 हटाएंगे, मोदी जी हमारे नेता हैं, मोदी जी का फोटो लगा लगा करके आपने वोट मांगा। इस बार आप जाएंगे, आप ये कहेंगे कि भाई राम एग्जिस्ट नहीं करते, रामचरितमानस में जो है वो बेकार की चीजें हैं। अब तो एक और बड़ा बवाल जो Nitish Kumar को जवाब देना चाहिए, राहुल गांधी ने अपने चेले को बनाया मुख्यमंत्री और वो ये कह रहा है कि Nitish Kumar का डीएनए खराब डीएनए है। This is what he has said. उसने कहा कि भाई ये जो केसीआर है ये बिहार का कुर्मी है जो तेलंगाना आ गया, हमारे अंदर तेलंगाना का डीएनए है और उसमें डीएनए जो है बिहारी कुर्मियों का डीएनए है और तेलंगाना का डीएनए जो है वो बिहार के कुर्मियों के डीएनए से बेहतर डीएनए है। ये तो उसने बाकायदा टेलीविजन इंटरव्यू में बाकायदा किया और समझाते हुए कहा, कोई लाग लपेट नहीं, कोई मिसकोटिंग नहीं, पूरा समझा करके कहा। तो आप देखिए Nitish Kumar की विपत्ति कितनी बड़ी होती चली जा रही है। एक तबीयत ठीक नहीं रह रहा,
लेकिन हो क्या गया है आजकल Nitish Kumar को? जाना कहीं और होता है, चले कहीं और जाते हैं, बोलना कुछ और होता है, बोल कुछ और देते हैं।
यही बहुत बड़ी दिक्कत है। एक तो स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, कुछ लोग कह रहे दिमाग ठीक नहीं रहता, कुछ लोग कह रहे भाई पार्टी ठीक नहीं है, कुछ लोग कहते गठबंधन ठीक नहीं है। और उन्होंने अल्टीमेटम दिया है कि सत्रह तारीख के मीटिंग में अगर आपने टिकट बंटवारा के ऊपर फाइनल फैसला नहीं किया तो फिर ये टाटा बाबा, फिर हम जो है उसमें गड़बड़ हो जाएगा। तो आप देखिए कि ये जो JDU के अंदर अभी फिलहाल चल रहा है वो ये कि सुनील पिंटू वो सिर्फ एक वॉइस है, पार्टी के अंदर तमाम लीडर्स के साथ यही तमाम सांसद जो हैं उनको यही लग रहा है, एक दो को छोड़ दिया जाए ललन सिंह टाइप के लोगों को, तो ये एक भावना JDU के अंदर है। JDU पार्टी खत्म हो रही है, JDU का बिल्कुल अब आखिरी वक्त आ गया है, इसलिए ये बार बार चले जा रहे हैं पार्टी ऑफिस। और पार्टी ऑफिस में जाकर के आप क्या करें, वहां ना नेता कोई होता है ना कुछ होता है। किसी ने मुझे बताया कि एक दिन सवेरे सवेरे आठ बजे भोर में ही चले गए, तो वहां सब कुछ दरवाजा वगैरह बंद था और वहां पूछ रहे थे कि ये है वो है। तो ये तो बिहार से एक बहुत ही डिस्टर्बिंग जो खबर आ रही है। लेकिन सियासी तौर पे, पॉलिटिक्स के स्तर पे आप देखिए कि बिहार के अंदर JDU के अंदर जो सुगबुगाहट शुरू हुई है, सुनील पिंटू ने सिर्फ अभी एक तिली जलाया है, ये विद्रोह की आग, बगावत की आग JDU के अंदर बहुत जल्द फैलने वाला है। क्योंकि बहुत सारे संगी साथी Nitish Kumar के, जो अब तक Nitish Kumar के हनुमान माने जाते थे कि कोई भी इस तरह का क्राइसिस सिचुएशन होता था तो उसको वो निपटाने में सफल होते थे, वो लोग JDU से दूर हो रहे हैं। अगर इस तरीके से एक एक विकेट गिरता जाएगा तब तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। और आप ये समझिए कि इस तरह के बयान की टाइमिंग क्या है। 10 तारीख को अमित शाह जा रहे हैं पटना और वहां Nitish Kumar की उनसे मुलाकात होगी। अब मुलाकात से पहले पटना में तो ये चर्चा चल रही है कि क्या फिर से वापस जाएंगे, फिर ये होगा। तो तमाम तरह से JDU कंफ्यूजन के दलदल में पूरी तरीके से फंस चुकी है। Nitish Kumar अगर सामने आकर के चीजों को ठीक ठाक नहीं करते हैं तो ऐसा लग रहा है कि 2024 JDU नाम की पार्टी का यह आखिरी चुनाव होगा।
जी धन्यवाद अपडेट के लिए। तो चारों तरफ से Nitish Kumar घिर गए हैं, JDU को लेकर भी कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं और आज जो हमने आपको ये तस्वीरें दिखाई Nitish Kumar की, इसको लेकर भी अब राजनीति में चर्चा हो रही है कि आखिर Nitish Kumar को हो क्या गया है। खैर नीतीश के ही पार्टी के नेता नीतीश पे सवाल खड़े कर रहे हैं तो पार्टी बुरी तरह से घिर गई है। दूसरी तरफ कल विपक्षी एकता की मीटिंग होनी थी जो कि कैंसिल हो गई। अब बताया तो ये जा रहा है कि ये बैठक अब सत्रह तारीख को होगी, जिसका ऐलान भी लालू यादव की तरफ से किया गया, पर इस बैठक को लेकर ही पार्टी में विद्रोह की स्थिति आ गई है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही, लेकिन बिहार से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV Bihar को सब्सक्राइब कीजिए।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। कैपिटल टीवी पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।